Hello and welcome to Renaissance 2.0। मैं हूं shivang bharadwaj और आज हम बात करेंगे क्लास ट्वेल्थ की हिस्ट्री की Theme-1 के Ch-4 के बारे में, thinkers, beliefs and buildings. अगर आपको इस चैप्टर में कोई भी डाउट आता है तो आप मुझसे Instagram पे डायरेक्टली क्लियर कर सकते हो। Instagram का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो अब चैप्टर शुरू करते हैं। इस चैप्टर में हम अपने वास्ट इंडियन हेरिटेज की एक झलक देखेंगे। इंडिया की हिस्ट्री में बहुत से फिलोसोफर्स और धार्मिक लीडर्स रहे हैं जिन्होंने लोगों की लाइफ में नॉलेज बढ़ाई है। उनकी आइडियाज़ और थॉट्स को डॉक्यूमेंट्स और टेक्स्ट के थ्रू टाइम के साथ पास ऑन किया गया है। इन लोगों की आइडियाज़ को आर्किटेक्चर यानी buildings के थ्रू भी दर्शाया गया। तो जैसा कि चैप्टर का नाम है thinkers यानी वही फिलोसोफर्स, beliefs यानी लोगों का विश्वास और buildings का मतलब पता ही है। इनके बारे में पढ़ेंगे कि कैसे ये हमें हमारे पास्ट के बारे में बताते हैं। इस चैप्टर में हम मेनली जैनिज्म, बुद्धिज्म और पुराने कल्चर के बारे में जानेंगे। सबसे पहले बात करते हैं सांची की। सांची का स्तूपा बहुत फेमस है क्योंकि ये बुद्धिज्म कल्चर की एक बहुत प्रसिद्ध जगह है। क्योंकि सांची का स्तूप बहुत पॉपुलर था, ऑब्वियस सी बात है कि फ्रेंच और ब्रिटिशर्स भी इसमें इंटरेस्टेड थे। इनफैक्ट उन्होंने कोशिश भी की कि इसके कुछ इंपॉर्टेंट सामान को वो फ्रांस और ब्रिटेन की म्यूजियम्स ले जाएं, बट उन्हें मना कर दिया गया। बाद में जॉन मार्शल ने भोपाल की रानी शाहजहां बेगम की मदद के साथ स्तूपा के ऊपर रिसर्च की और कई वॉल्यूम्स में किताब लिखी। इनफैक्ट बेगम की ही मदद की वजह से इसका म्यूजियम भी बना। बट अब आप सोचोगे कि हम एकदम से स्तूपा के बारे में क्यों पढ़ रहे हैं, तो अब जानते हैं कि ये स्तूपा क्यों इंपॉर्टेंट थे और वो क्या रीजंस रहे जिसकी वजह से इसकी डेवलपमेंट हुई। फर्स्ट मिड मिलेनियम बीसी में दुनिया भर में बहुत से पॉपुलर thinkers आए, जैसे ईरान में ज़राथुस्त्र, चाइना में कोंगजी, ग्रीस में सोक्रेटिस, प्लेटो और एरिस्टोटल जैसे thinkers, और इंडिया के अंदर आए गौतम बुद्ध और महावीरा। इन्होंने इंसान को समझने की कोशिश की स्पिरिचुअल लेवल पे कि इंसान क्या है इतने बड़े विश्व में। इन्होंने लोगों को नॉन वायलेंस और सच्चाई की ताकत के बारे में सिखाया, प्लस मेडिटेशन और योग के थ्रू एनलाइटनमेंट हासिल करने का रास्ता दिखाया। एनलाइटनमेंट यानी सुख और दुख से ऊपर उठ जाना। ये सिखाते थे कि अगर इंसान अपना कर्म सही रखे तो जीवन और मौत के बंधन से मुक्त होकर वो मोक्ष प्राप्त कर सकता है।
ये वही टाइम था जब लोगों की लाइफ काफ़ी चेंज हो रही थी। क्यों? क्योंकि सिटीज़ डेवलप होना शुरू हो गई थी और लोगों की लाइफ में काफ़ी चैलेंजेस आ रहे थे। तो एक बात ध्यान रखना कि ये thinkers और फिलोसोफर्स History में तभी आते हैं जब सोसाइटी में कुछ चेंजेस आते हैं और उन्हें लोग समझ नहीं पाते। उन्हें ही समझने के लिए ये thinkers और फिलोसोफर्स आगे आए। हमारे वेदों में हमें कई रिचुअल्स और सैक्रिफिशियल ट्रेडिशंस के बारे में देखने को मिलता है। जैसे ऋग्वेदा में कई ऐसे रिचुअल्स हैं जिसे एक परिवार करता है घर में सुख शांति बनाए रखने के लिए। या आपने राजसूया या अश्वमेध के बारे में सुना होगा, जिसमें राजा घोड़े का बलिदान देते थे लड़ाई से पहले, ताकि अपने दुश्मन पे विजय पा सकें। लोगों को एक एक्साइटमेंट रहती थी कि ये जीवन और मृत्यु क्या है, संसार के क्या राज हैं। इनफैक्ट आज भी हम जब इन चीज़ों के बारे में सुनते हैं तो कहीं ना कहीं हमारी एक्साइटमेंट जागती है कि मरने के बाद आखिर होता क्या है, है ना। ऐसे ही उस टाइम के thinkers ने भी इन चीज़ों के बारे में गौर करना शुरू किया कि क्या वाकई इंसान का पुनर्जन्म होता है मरने के बाद। अब जैसे जैसे लोगों की जागरूकता और उत्तेजना बढ़ती गई इन मामलों में, उन्होंने डिबेट्स में हिस्सा लेना शुरू किया और इन सब डिस्कशंस के बारे में हमें इन्हीं thinkers के डॉक्यूमेंट्स और टेक्स्ट में देखने को मिलता है। इनफैक्ट टाइम के साथ लोगों ने इन सैक्रिफिशियल ट्रेडिशंस पे भी सवाल उठाने शुरू किए एंड ब्राह्मण्स की पोजीशन में भी हमें एक चेंज देखने को मिला। अब एक सवाल मन में ये भी आता है कि इतने सालों से ये बुद्धिस्ट टेक्स्ट संभाल के कैसे रखे गए। तो ओरिजिनली गौतम बुद्धा ने कोई टेक्स्ट नहीं लिखे थे, वो ओरली ही चीज़ों को बताते थे लोगों को। बट उनकी डेथ के बाद उनके शिष्यों ने उनकी टीचिंग्स को इन डॉक्यूमेंट्स में लिखा। इन डॉक्यूमेंट्स को त्रिपिटका कहा जाता था, यानी तीन बास्केट जिसमें तीन टाइप के टेक्स्ट थे और ये डॉक्यूमेंट्स मैन्यूस्क्रिप्ट्स की फॉर्म में लिखे जाते थे ताकि इन्हें प्रिजर्व किया जा सके। और जैसे जैसे बुद्धिज़्म बाकी देशों में फैलने लगा, उन देशों से लोग आने लगे इन टेक्स्ट की खोज में और इन्हें मॉनेस्ट्रीज में संभाल के रखा गया दुनिया भर में। अब बात करते हैं जैनिज़्म के बारे में। तो जैनिज़्म इंडिया के सबसे पुराने धर्मों में से एक है। जैन धर्म की फिलॉसफी हमें वर्धमान के जन्म से भी पहले देखने को मिलती है नॉर्थ इंडिया में। वर्धमान वो हैं जिन्हें आगे जाके महावीरा के नाम से जाना गया। जैन ट्रेडिशन के अकॉर्डिंग महावीरा से पहले तेईस और टीचर्स रह चुके थे, जिन्हें तीर्थांकर बोलते हैं। तीर्थांकर का लिटरल मतलब है जो लोगों को राह दिखाते हैं और मदद करते हैं संसार रूपी नदी को पार करने में। तो जैन धर्म में इन्हीं चौबीस तीर्थांकर के बारे में बात हो रखी है, जिनमें महावीरा चौबीसवें तीर्थांकर थे।
वर्धमान का जन्म 599 बीसी में कुंदग्राम में हुआ था, जो वैशाली के पास है। इनके पिता क्षत्रिय ग्रुप के हेड थे। आगे जाके इन्हें भी मौका मिला अपने पिता के कदमों पे चलने का, बट ये संसार के सभी सुखों को त्याग के योग और ध्यान की राह पे निकल गए, क्योंकि इन्हें जीवन का मतलब समझना था। और इन्हें एनलाइटनमेंट मिली बिहार के जिम्भिका ग्राम में, और तब से ये महावीरा के नाम से जाने गए। जैन धर्म का सबसे इंपॉर्टेंट आइडिया है कि ये दुनिया एनिमेटेड है और हर किसी में प्राण है, इवन पत्थर, हवा और पानी में भी। किसी भी जीव के साथ अहिंसा जैनिज्म की सेंट्रल फिलॉसफी है, क्योंकि अगर इंसान को मोक्ष पाके इस जीवन मृत्यु की साइकिल से मुक्त होना है तो अपने कर्मों पे ध्यान देना होगा, और ये तभी होगा जब आप जीवन के सुख त्याग के योग और ध्यान की राह पे चलोगे। जैन धर्म में पांच वाउस की बात हो रखी है, जिन्हें पंचशील कहते हैं, और तीन जूल्स की बात होती है जिसके थ्रू इंसान मोक्ष प्राप्ति कर सकता है। जो पांच वाउस हैं वो है सत्य यानी ट्रूथ, अहिंसा यानी नॉन वायलेंस, अस्थेय यानी नॉन स्टीलिंग, अपरिग्रह यानी किसी प्रॉपर्टी का पोजेशन नहीं, और फाइनली ब्रह्मचर्य यानी साधु का जीवन। जिन तीन जूल्स की बात होती है वो है right knowledge, right faith and right conduct. इसके अलावा ध्यान देने वाली बात यह है कि जैनिज्म में Caste सिस्टम और सैक्रिफिशियल ट्रेडिशंस की कड़ी निंदा होती है। स्टार्टिंग में जैनिज्म सिर्फ कौशल, मगध, विदेहा और अंग राज्यों में था, बट अजातशत्रु, बिंबिसारा और चंद्रगुप्त मौर्य जैसे राजाओं की वजह से जैनिज्म पूरे इंडिया में फैल गया। जैन स्कॉलर्स ने कई टेक्स्ट लिखे जिनमें अगम सिद्धांत बहुत पवित्र माना जाता है। ये लिटरेचर हमें संस्कृत, प्राकृत और तमिल में मिले हैं। अब वापस आते हैं और समझते हैं कि बुद्धिज्म की शुरुआत कैसे हुई। तो जैसा कि हमने पढ़ा कि कैसे डॉक्यूमेंट्स की स्टडी कर करके हमें बुद्धिज्म के बारे में पता चलता है। इनमें एक इंपॉर्टेंट टाइप का डॉक्यूमेंट है हैगियोग्राफी। ये एक तरीके से गौतम बुद्ध की जीवनी थी जो उनके जाने के भी सौ साल बाद लिखी थी उनके फॉलोअर्स ने, ताकि उनकी मेमोरीज को सहेज के रखा जा सके। तो जो गौतम बुद्ध थे उनका असली नाम था सिद्धार्थ और उनका जन्म लुम्बिनी में हुआ था 563 बीसी में। इनके पिता शाक्य क्लैन जो कि कपिलवस्तु में था उसके चीफ थे। गौतम बुद्ध के पास सभी लग्जूरियस चीज़ें थी जब वो बड़े हो रहे थे एंड उन्हें महल के अंदर ही रखा जाता था, बाहरी दुनिया से अनजान। एक दिन जब सिद्धार्थ रथ लेके बाहर निकले तो उन्होंने असली दुनिया देखी और देखा कि लोग कितनी मुश्किलों में रह रहे हैं। उस दिन वो तीन लोगों से टकराए। पहला था वृद्ध व्यक्ति, दूसरा था एक बीमार इंसान और तीसरा था एक मृत इंसान जिसे क्रियाक्रम के लिए लेके जा रहे थे।
इस जीवन की सच्चाई को देख के सिद्धार्थ अंदर तक हिल गए और उन्होंने फैसला किया कि अपने घर और सुख को त्याग के योग और ध्यान की राह पे जाने का, ताकि इस जीवन का सही मतलब पता लगा सकें। इन्हें एनलाइटनमेंट मिली गया में और तब से इन्हें गौतम बुद्ध के नाम से जाना गया। गौतम बुद्ध ने अपना पूरा जीवन लोगों को समर्पित कर दिया। उन्होंने अपना पहला सरमन यानी लेक्चर सारनाथ में जो डियर पार्क है वहां दिया था और इस लेक्चर को आगे जाके धर्म चक्र परिवर्तन के नाम से जाना गया, यानी turning the wheel of dharma. Buddha philosophy के अकॉर्डिंग दुनिया क्षणिक है, यानी लगातार बदलती रहती है। ये आत्मा विहीन भी है। क्यों? क्योंकि इसमें कुछ भी परमानेंट नहीं है और इस टेम्पररी दुनिया में इंसान को दुख भोगना ही पड़ेगा। इन टीचिंग्स को हम मेनली कहानियों के फॉर्म में पढ़ते हैं जो सूत पिताका में मिलती हैं। अब फटाफट से बात गौतम बुद्ध के फॉलोअर्स की भी कर लेते हैं। तो उनके शिष्यों ने एक संघ बनाया, यानी एक ऑर्गेनाइजेशन जिसमें सभी उनकी टीचिंग्स को आगे फैलाते थे और ये अपने साथ सिर्फ एसेंशियल चीज़ें ही रखते थे, जैसे एक कटोरा जिसमें ये भिक्षा में खाना मांगते थे। इसीलिए इन्हें भिक्षुस भी बोला जाता था। पहले इन संघ में सिर्फ आदमी होते थे, बट बाद में औरतों को भी इसमें शामिल किया गया, जिन्हें भिक्षुनी बोला गया। और जो पहली महिला थी इस संघ में शामिल होने वाली, वो थी गौतम बुद्ध की सौतेली माँ महाप्रजापति गौतमी। अब आते हैं स्तूपास के ऊपर, क्योंकि टेक्स्ट के बाद ये भी एक इंपॉर्टेंट सोर्स है पास्ट के बारे में जानने का। स्तूपा शब्द का यूज ऋग्वेदा, अथर्ववेदा और संहिता में हुआ है। तो जैसे हर धर्म में कोई ना कोई पवित्र जगह होती है, ऐसे ही इन स्तूपों को भी पवित्र माना जाता था। कुछ इंपॉर्टेंट पवित्र जगह थी, जैसे लुम्बिनी जहां गौतम बुद्ध का जन्म हुआ, या बोध गया जहां उन्हें एनलाइटनमेंट मिली, या सारनाथ जहां उन्होंने पहला सरमन दिया। तो इन जगहों को इसीलिए पवित्र माना गया और यहाँ स्तूप बनाए गए ये बताने के लिए कि ये जगह पवित्र है। अशोकवदन के अकॉर्डिंग अशोका ने अलग-अलग राज्यों को गौतम बुद्ध की चीज़ें बांट दी थी और उन्हें ऑर्डर दिया था कि जिस भी जगह पे वो रखी जाएं वहाँ स्तूप का निर्माण हो। इन सब स्तूपों में हमें यूजुअली इंस्क्रिप्शंस देखने को मिलती हैं, जिससे पता चलता है कि किन-किन लोगों ने चंदा दिया और मदद की इन स्तूपों को बनवाने में। इन स्तूपों का जो स्ट्रक्चर था वो काफ़ी सिंपल था। ऊपर का स्ट्रक्चर कॉनिकल गुंबद की शेप में था, जिसे अंडा कहा जाता था। उसके ऊपर एक चौकोर बालकनी टाइप का एरिया जिसे हार्मिका बोलते थे, और ये माना जाता था कि इस हार्मिका में देवताओं का वास था। उसके ऊपर एक यष्टि और छतरी थी जो दिखने में अम्ब्रेला जैसी लगती थी। इन स्तूपों के चार गेट्स थे जो चार दिशाओं को दर्शाते थे।
ये जो स्तूपा होते थे, मॉडर्न टाइम में इनकी खोज कैसे हुई, ये भी एक इंटरेस्टिंग टॉपिक है। 1796 में एक लोकल राजा ने अमरावती में एक लोकल स्तूपा देखा, जो काफ़ी पुरानी और ख़राब हालत में था। उस राजा को लगा कि वहाँ कोई खजाना दफन है। बाद में ब्रिटिश कर्नल कॉलिन मैकेंजी ने इसे दोबारा रीडिस्कवर किया, बट वो भी इसे समझ नहीं पाए कि ये क्या है। 1854 में वॉल्टर एलियट अमरावती आए और इस स्तूपा के स्कल्पचर्स को इंडिया की अलग अलग जगह भेजने लगे। उन्होंने इस बात की भी खोज की कि ये एक्चुअल में एक स्तूपा है और शायद अपने टाइम पे सबसे बड़ा और सुंदर स्तूपा रहा होगा। बट स्टिल इंस्टेड कि उसे वो वहीं ठीक करें, वो उसे अलग अलग जगह डिसअसेंबल करते रहे। कुछ लोगों ने इसका विरोध भी किया, जिनमें एक थे archaeologist H H Cole, but उनकी बात को सुना नहीं गया। अब एक सवाल मन में ये आता है कि सांची का स्तूपा क्यों बच गया और अमरावती का स्तूपा क्यों नहीं बच पाया? तो इसका एक लॉजिकल आंसर ये हो सकता है कि सांची का स्तूपा बाद में मिला था एंड तब तक लोगों को एहसास हो गया था कि ये चीज़ें क्या इंपॉर्टेंस रखती हैं। जैसा कि हमने अभी देखा कि इन स्तूपों में जो स्कल्पचर्स थे, यानी पिलर्स और मूर्तियां, उन्हें लोग ले जाया करते थे। वो इसलिए क्योंकि ये दिखने में बहुत ही सुंदर होती थी और उसके पीछे रीज़न था कि इन स्कल्पचर्स में एक्चुअल में जातक कथाएं पिक्चर्स के थ्रू बता रखी थी और इन्हें समझने के लिए आर्कियोलॉजिस्ट ने हैगियोग्राफीज का इस्तेमाल किया था, गौतम बुद्ध की जीवनी। ये इसलिए किया गया क्योंकि इन स्कल्पचर्स में सिंबल्स का भी यूज़ हो रखा है। जैसे कई जगह गौतम बुद्ध को ह्यूमन फॉर्म में नहीं दिखा रखा और सिर्फ खाली सीट दिखा रखी है उनकी जगह। एक और सिंबल जो काफ़ी यूज़ हुआ है वो था एक चक्र जो रिप्रेजेंट करता है सारनाथ को, जहां उन्होंने अपना पहला सरमन दिया था। कुछ स्कल्पचर्स में बहुत सुंदर वुमेन दिखाई देती हैं जिन्हें शलभंजिका बोला जाता है। लोगों के अकॉर्डिंग शलभंजिका वो वुमेन थी जिनके छूने से पेड़ों में फल और फूल आ जाते थे। इसका एक मतलब ये भी है कि अलग-अलग लोग जो बुद्धिज़्म में आते थे वो अपने पुराने beliefs और नई सोच को भी साथ जोड़ते थे और बुद्धिज़्म को और बेहतर बनाते थे। इसके अलावा एक मोटिव ये भी देखने को मिलता है जहां एक वुमन कमल के फूल और हाथियों के बीच है, जिसे कुछ लोग गौतम बुद्ध की माँ माया मानते हैं और कुछ लोग गजलक्ष्मी देवी मानते हैं। इन स्कल्पचर्स के अलावा हमें अजंता में पेंटिंग्स भी मिली हैं जो जातक कथाओं के बारे में बताती हैं। अब टाइम के साथ हर रिलीजन में चेंजेस देखने को मिलते हैं, तो ऐसे ही चेंजेस हमें बुद्धिज़्म में भी देखने को मिले। यहाँ गौतम बुद्ध के फॉलोअर्स दो पार्ट्स में बट गए, महायान और हीनयान। महायान में मेनली वो आइडियाज़ थे जो संघ में ओरिजिनेट हुए थे। ये वही संघ था जो उनके शिष्यों ने शुरू किया था।
पहले गौतम बुद्ध को एक इंसान की तरह ही देखा जाता था, जिन्होंने अपनी मेहनत से मोक्ष प्राप्ति की थी। बट बाद में बोधिसत्व का कॉन्सेप्ट डेवलप हो गया जब लोग उनकी पूजा करने लगे और उन्हें भगवान का दर्जा दे दिया। हीनयान वो लोग थे जो पुरानी टीचिंग्स को ही फॉलो करते रहे। ये भगवान वाला कॉन्सेप्ट हिंदुइज्म में बहुत पॉपुलर है, जहां वैष्णविज्म और शैविज्म की बात होती है। वैष्णविज्म वो ग्रुप है जिसमें मेन भगवान है विष्णु, और शैविज्म वो ग्रुप है जहां मेन भगवान है शिवा। वैष्णविज्म में भगवान विष्णु के दस अवतार की बात हो रखी है कि कैसे जब जब धरती पे अन्याय बढ़ा तो लोगों को बचाने के लिए उन्होंने धरती पे जन्म लिया, इसीलिए उन्हें सेवियर की तरह देखा जाता है। ऐसे ही शैविज्म में भगवान शिव को क्रिएटर और डिस्ट्रॉयर की तरह देखा जाता है। इस टाइम जहां स्तूपा बन रहे थे वहीं मंदिरों का कॉन्सेप्ट भी आ रहा था, जहां लोग मूर्तियों और तस्वीरों की पूजा करना शुरू कर रहे थे। सबसे पहले मंदिरों में से एक था गर्भगृह, जहां सिर्फ एक दरवाज़ा था और अंदर एक छोटा सा कमरा था जहां लोग तस्वीर की पूजा कर सकते थे। बट धीरे धीरे टाइम के साथ मंदिर डेवलप होते गए और उन्हें और सुंदर बनाया गया। तो यहाँ ख़त्म होता है हमारा चैप्टर। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक और अपने दोस्तों और क्लासमेट्स के साथ शेयर करें। तो keep learning and I will see you in the next chapter. Thank you.